हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel school tuition Guruji में। आज हम बात करें कार्यपत्रक बासठ की, जो कि दो दिसंबर के लिए जारी किया गया है। ये कक्षा दस का विज्ञान विषय का कार्यपत्रक है। यहाँ बच्चे अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने कक्षा अध्यापक नाम लिखेंगे। बच्चा, हमारा पाठ चल रहा है आपके पाठ्य पुस्तक का पाठ विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव, और इसका ही आज हम आगे पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं, जानते हैं, समझते हैं कि आज के कार्यपत्रक में आपके लिए क्या खास है और क्या नया बताया गया है। विद्युत धारावाही वृत्ताकार पाश के कारण चुंबकीय क्षेत्र। चुंबकीय क्षेत्र हर बिंदु पर सकेंद्री वृत्तों द्वारा दर्शाया जा सकता है। जब हम वृत्त से दूर जाते हैं तो वृत्त निरंतर बड़े होते जाते हैं। विद्युत धारावाही तार के प्रत्येक बिंदु से उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं पाश के केंद्र पर सरल रेखा जैसे प्रतीत होने लगती हैं और पाश के अंदर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा एक समान होती है, यानी पाश के अंदर जो चुंबकीय क्षेत्र है उसकी दिशा एक समान होती है। बच्चों आगे क्या कहता है, विद्युत धारावाही वृत्ताकार पाश के चुंबकीय क्षेत्र को प्रभावित करने वाले कारक, यानी कि विद्युत धारावाही वृत्ताकार पाश में कौन कौन से चुंबकीय क्षेत्र को प्रभावित करने वाले कारक हैं, जरा उन्हें देखते हैं हम। तो सबसे पहला, चुंबकीय क्षेत्र डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है चालक में से प्रवाहित होने वाले धारा के, यानी ये धार जो चालक में से प्रवाहित होने वाली धारा वह सीधे सीधे चुंबकीय क्षेत्र को प्रभावित करती है, प्रभावित करती है। आगे है चुंबकीय क्षेत्र, ये इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एक बटे चालक से दूरी, यानी कि ये जैसे जैसे घटे, एक घटे, एक घटेगा तो दूसरा बढ़ेगा बच्चों। आगे है चुंबकीय क्षेत्र फिर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, यानी कुंडली के फेरों की संख्या से, यानी जितने ज़्यादा ये होंगे उतने चुंबकीय क्षेत्र अच्छा होगा, बहुत ज़्यादा पावरफुल होगा। आगे है चुंबकीय क्षेत्र संयोजित है, प्रत्येक फेरे का चुंबकीय क्षेत्र दूसरे फेरे के चुंबकीय क्षेत्र में संयोजित होता है, क्योंकि विद्युत धारा की दिशा हर वृत्ताकार फेरे में समान होती है। यानी कि जब ये घूमता है, ऐसे घूमता है, जो तार घूम रहा है इस तरह, उसके कारण क्या होता है, प्रत्येक चुंबकीय क्षेत्र संयोजित होता चला जाता है और इसकी पावर एक तरह से बढ़ती चली जाती है, क्योंकि जो इसमें विद्युत धारा प्रभावित हो रही है वो एक समान प्रवाहित हो रही है। ठीक है बच्चों, चलिए आगे देखते हैं। अब है बच्चों परिनलिका। परिनलिका को हम विद्युत चुंबक भी कह सकते हैं। विद्युत चुंबक कैसी? जो अस्थायी हो एक तरह से। ठीक है, चलिए अब देखते हैं।
पास पास लिपटे विद्युत रोधी तांबे के तारों की बेलन की आकृति की अनेक फेरों वाली कुंडली को परिनलिका कहते हैं। परिनलिका का चुंबकीय क्षेत्र छड़ चुंबक के जैसा होता है, यानी कि ऐसा ही होता है। फिर है परिनलिका के अंदर चुंबकीय क्षेत्र एक समान है, वह समांतर रेखाओं के द्वारा दर्शाया जाता है, समांतर रेखाओं के द्वारा दर्शाया जाता है, जैसे ये दिख रही है और ये ऊपर वाली दिख रही है। चुंबकीय क्षेत्र की दिशा परिनलिका के बाहर उत्तर से दक्षिण, यानी जो बाहर का एरिया है वहां पे उत्तर से दक्षिण इस तरह, और परिनलिका के अंदर दक्षिण से उत्तर, यानी कि यहां से यहां। अब है परिनलिका का उपयोग किसी चुंबकीय पदार्थ जैसे नरम लोहे के चुंबक बनाने में किया जाता है, यानी कि इसका उपयोग क्या किया जाता है, जैसे मैंने अभी बताया कि इसे हम अस्थायी चुंबक बनाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं या अस्थायी चुंबक भी कह सकते हैं। और ये होता है इस तरह का कुछ कुछ परिनलिका, जिसके भीतर जो चुंबकीय जो गुण होता है, यानी चुंबकीय जो कारक होता है वो इस तरह का दिखाई देता है, बाहरी आवरण इस तरह का दिखाई देता है, ये जैसा है। ठीक है बच्चों, चलिए अब जरा एक अंतर स्पष्ट पढ़ लेते हैं, विद्युत चुंबक और स्थायी चुंबक। तो पहला है इन दोनों में अंतर, यह अस्थायी चुंबक होता है, अतः आसानी से चुंबकत्व समाप्त हो सकता है और इसका आसानी से चुंबकत्व समाप्त नहीं किया जा सकता, यानी कि ये जब तक बिजली रहेगी तब तक चुंबक है, चुंबकीय पदार्थ के तौर पर काम करेगा, वरना काम करना बंद कर देगा। लेकिन इसके साथ ऐसा नहीं है। फिर दूसरे नंबर पर इसकी शक्ति बदली जा सकती है, इसकी शक्ति निश्चित है, यानी कि इसकी शक्ति जितना आप तेजी से जो है विद्युत को प्रवाह करेंगे, जितनी मात्रा में विद्युत ज़्यादा प्रवाह करेंगे उतना शक्तिशाली चुंबक बन जाएगा और इसकी जो शक्ति है वो निश्चित होती है, इसकी शक्ति बदली नहीं जा सकती। फिर तीसरा है ध्रुवीयता बदली जा सकती है और इधर ध्रुवीयता नहीं बदली जा सकती है। और आखिरी है प्राय अधिक शक्तिशाली होता है, प्राय कमजोर चुंबक होता है। तो प्राय अधिक शक्तिशाली इसलिए होता है, अगर आपको पुरानी पाठ्यपुस्तक अपनी पुरानी कक्षा को कुछ याद हो तो विद्युत चुंबक का इस्तेमाल बड़े-बड़े गैराजों में या फिर कूड़े में से जो मेटल है, यानी जो विद्युत के जो सुचालक है, ऐसे यंत्रों को छांटने काटने छांटने के लिए इस्तेमाल में किया जाता है बच्चों, धातुओं को निकालने में किया जाता है। लेकिन इसका उपयोग ऐसी जगह पे नहीं किया जा सकता क्योंकि ये कमजोर है। ठीक है बच्चों, तो ये तो बात हुई आपकी कार्यपत्र की। अब जरा प्रश्नोत्तर देख लेते हैं बच्चों। पहला प्रश्न है, विद्युत धारावाही वृत्ताकार पास के चुंबकीय क्षेत्र को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं?
तो ये कारक ये है बच्चों, जो आपने अभी थोड़ी देर पहले पढ़े हैं। पहला है क्या? जो चालक में प्रवाहित होने वाली धारा है। दूसरा है चालक से दूरी। तीसरा है कुंडली के फेरों की संख्या। और ये संख्या अगर ज़्यादा होगी तो ज़्यादा विद्युत धारा को प्रवाहित करेगी, चुंबकीय क्षेत्र और ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। ठीक है बच्चों, चलिए अगला है, मेज के तल पर पड़े तार के वृत्ताकार पाश पर विचार कीजिए। मान लीजिए इस पाश में दक्षिणवत विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है। दक्षिण हस्त अंगुष्ठ नियम को लागू करके पाश के भीतर व बाहर चुंबकीय क्षेत्र की दशा ज्ञात कीजिए। तो मेनली करना क्या है आपको बच्चों, ये वाला बताना है आपको कि परिनलिका में आपने कैसे क्या किया और जो धारा है वो कैसे प्रवाहित हो रही थी और चुंबकीय क्षेत्र कैसा हो, चुंबकीय क्षेत्र ऐसा हो जाएगा। ठीक है बच्चों, अगला है विद्युत चुंबक क्या है, ये कैसे बनाया जा सकता है। तो विद्युत चुंबक क्या है, एक तरह से परिनलिका ही है, इसका उपयोग करके जो है चुंबकीय पदार्थ को बनाया जा सकता है। इसमें क्या करना है हमें, हमें इस तरीके से विद्युत धारा को प्रवाह करना है ताकि ये चुंबक बन सके, नम लोहे की चुंबक बन सके। फिर है परिनलिका क्या है, परिनलिका में एक समान चुंबकीय क्षेत्र कहाँ होता है। तो परिनलिका क्या है बच्चों, ये परिनलिका है, यानी पास पास लपटे विद्युत रोधी तांबे के तारों की बेलन की आकृति को अनेक फेर वाली कुंडली को परिनलिका कहते हैं। और इसमें एक समान या समांतर रेखाएं कहाँ होती हैं, यहाँ पे, ये समांतर है बच्चों। ठीक है, चलिए अगला है प्रश्न नंबर पांच, विद्युत चुंबक व स्थायी चुंबक में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो विद्युत चुंबक और स्थायी चुंबक में ये अंतर है कि एक अस्थायी होती है और एक स्थायी होती है, चुंबकत्व चुंबकत्व भी और वैसे भी। एक की शक्ति बदली जा सकती है, एक की निश्चित शक्ति होती है, एक की ध्रुवीयता बदली जा सकती है, एक की नहीं बदली जा सकती, और एक काफ़ी शक्तिशाली होती है, दूसरी कमजोर होती है कंपैरिजन में। तो बच्चों ये तो होगी आपकी वर्कशीट कंप्लीट और वीडियो भी। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.